नमस्कार दोस्तो साइंस आफ तंतरा के एस्टो स्टोक मार्किट मैं मैं राजेस को स्वामी आप लोगों का स्वागत करता हूँ पहले डिस्क्लेमर दोस्तो हमारे द्वारा बताईवी जानकारी चैन अब्वे पृतिसच से भी ज़्यादा सही जारी हो पर उन्हें अपने स्टोक में अपलाई करने से पहले अपने फाइनेंशल एडवाईजर की सराथ जरूर ले क्योंकि उसमें भी चूप की संभाव ना हो सकती है इसलिए हमारा चैनल किसी भी तरह के प्रोफिट या लॉज की जिम्मेवारी नहीं लेता है और यही सेम डिस्क्लेमर हमारी पेड सर्विस पे भी लाग होता है दोस्तो और अगर आप हमारी पेड सर्विस के साथ जुनना चाहते हैं तो उसके लिए आपको हमें एमेल करना ह दोस्तों सिरफ निफ्टी के अंदर पोजिशनल और इंटर दोनों काम करवाते हैं तो जो भी इंट्रेस्टेड है वो हमें मेल करके हमारे पेड सर्विस के साथ जुन सकता है दोस्तों फीस 10,000 टूपीस पर मन्त है और जो नया वीवर हमारी वीडियो को पहली बार देख र तो दोस्तों आईए अब हम बात करते हैं कि सौमवार के दिन मार्किट में क्या रहने के संभावना है तो जैसा कि मैंने अपने लाइव वीडियो पे भी आप लोगों को बताया था हम रात को तक्रीबन साड़े नो बज़े से दस बज़े के आस पास लाइव आते हैं तो आ मार्किट में हो सकता है कि जो ओपनिंग है वो पॉजिटीव ही हो और फस्टाप हो सकता है थोड़ा बहुत ऊपर ही रखे लेकिन मुझे सेकेंड हाफ में मार्किट में करेक्शन आती भी लग रही है दोस्तों तो अगर आपकी होल्डिंग है नीचे की तो मैं यही राहे द तो इसके ओपर अगर आप काम करना चाहते हैं के वेक के और आगे पूरे में हमारे लेवल को होता है मंत का भी और पूरा जो इनके ट्रेंड है जो ट्रेंड जहां तक मार्केट जाएगी या जहां से रिवर्सल होगा मार्केट में और वहां से फिर मरिवर्सल कहां तक होगा कहां सपोर्ट बनेगा तो यह हमारे पास सारे लेवल्स होते हैं जिसके उपर हम अपने मेंबर्स को काम करवाते हैं प्लस वीकली लेवल्स उनको अलग से देते हैं और इंट्रेडे निफ्टी का तो इंट्रेडे भी देते हैं ताकि वो उसके उपर अच्छे से पकड़ बना सकें दोस्तों तो इसी लिए हमारे सबी मेंबर्स जो है तकरीवण सबी प्रॉफिट्स में ही रहते हैं दोस्तों तो अगर आप भी अपने बड़िया प्रॉफिट्स करना चाते हैं और अपना बड़िया कॉंटिटी में काम करते हैं तो आपको हमारे साथ जरूर जुड़ना जीए दोस्तों तो इसके लिए आप हमें इमेल कर सकते हैं आई अब हम बात करते हैं जैसा कि मैंने आप लोगों को IRCTC के बारे में बताया था कि वो मुझे टॉक जो है मेरी परसनल होल्डिंग भी है और मुझे अच्छा लगा उसके अंदर जो है उपर की तरफ यात्रा काफी है लेकिन विड डिस्क्लेमर मैंने आप लोगों को कल भी बताया था कि लेवल्स हैं उन लेवल्स के उपर खास ध्यान रखें ऐसा नहीं है कि आपने बाई किया और वो सीदा का सीदा उपर सीदा पंदराशों पर जाके रुकेगा ऐसा नहीं है दोस्तों वहाँ पर भी आप लोगों को जैसा की मार्केट में होता ही है अप्स एंड डाउंस देखने को मिलेंगे तो विड अपने रिस्क के उपर ही आप इसको ले या जो भी काम करना है वह ले वह एक लॉंग टर्म टार्गेट है 1500 का ठीक है ना तो अभी शॉर्ट टर्म टार्गेट मैंने आपको 920 का दिया है जो मार्केट जरूर टेज करेगी मुझे लगता है जल्दी ठीक है और थोड़ा बहुत और उपर भी जा सकती है एपरोक्स 1000 के आसपास भी जा सकती है लेकिन जब मार्केट में वापिस करेक्शन आएगा जो कि मुझे उमीद है करेक्शन आएगा दुबारा तो वो भी टूटेगा ऐसा नहीं है कि वो नहीं टूटेगा ठीक है ना तो वो भी टूटेगा और वो नीचे के लेवल्स तक जा सकता है तो आपको सही समय पर अपने प्रॉफिट्स बुक करने होंगे दोस्तों तो खास जान रखें इस बात का कभी आप कहो कि सर नहीं मरवा दिया हमने हमने ओल्डिंग कर ली और मार्किट डाउन जा रही है तो हम में नुक्सान हो रहा है तो जिस तेजी से उपर जाता है उस तेजी से नीचे भी जाएगा दोस्तों तो वित आपका अपना रिस्क है अगर आप सही हिसाब से अगर काम करना चाहते हैं कैस में तो आप उसकी भी सर्विस ले सकते हैं और उसकी भी 10,000 टुपीस पर मंत है द दोस्तों मैंने जो लेवल्स दिये हैं वो लेवल्स टच करेगी मार्किट लेकिन बीच में हडल्स होते हैं हर लेवल्स के ठीके ना ऐसा नहीं है कि स्टॉक एक तरफ भागना शुरू कर दिया पागल हो गया तो इस बात का खास ध्यान रखें और मैंने आप लों कहा था कि 700 के नीचे मिले दो बाई करना अब 700 के नीचे कहीं तक भी हो सकता है तो ये खास ध्यान रखना दोस्तों तो ये मैं मुझे लगा कल मैंने वीडियो बना के दिया आप लों को तो मुझे ये एक पॉइंट लगा कि कहीं क्योंकि सिर्फ कुछ लोग होते हैं कि सिर्फ व्यू अगर कुछ गलत गया या मार्केट में करेक्शन आती है तो फिर वो लॉसस में जाते हैं तो फिर वो गालिया वक्ते हैं तो उस बात का खास ध्यान रखना अगर आप सिर्फ व्यू के उपर काम कर रहे हैं तो सारा रिस्क और रिवार्ड आपका खुद का होगा तो इसको अध्यान में रखते हैं ये बात मुझे याद आई कुँकि जैसा मैंने लावी में बताया था कुछ लोग ऐसा सिर्फ विव के उपर ही कर लेते हैं तो यह एक डिस्कलेमर है जो आपको ध्यान में रकना है और डिस्कलेमर तो मैं हर वीडियो में देता ही हूँ मेरे परसंट एक्यूरेसी है लेकिन दस परसंट चांस जरूर है कि हम भी गलत हो सकते हैं दोस्तों हम कोई बागवान नहीं है और इसलिए हंड़ेट परसंट कभी भी कोई भी नहीं हो सकता है ठीके ना तो इस बात को खास धान में रखते हुए आप अपनी ट्रेडिंग ट्रेड क करें अपने होल्डिंग्स बनाएं जो भी है और अगर अगर सही लगे तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं उसके लिए इमेल करें मार्किट में आख बंद करके ब्लाइंड ट्रेड्स करके लॉसस देने का कोई फायदा नहीं है दोस्तो इससे बड़िया है अगर आप सही काम कर रहे हैं तो सर्विस लेना चाहिए हमारी जो फीस है वो तो मेरे खाल से एक दिन की ट्रेडिंग में आप लॉसस दे देते हैं जिसको भी आप सही लगता है जिसको भी आप बॉलो करते हैं जो एक एक्सपर्ट राए लेने में कोई बुराए नहीं है दोस्तों ठीक है ना तो उसको ले और फिर अपना काम करें क्योंकि फाइनस है आपको इसमें बहुत ज़्यादा सफ़तरता रखनी चाहिए और आप यहीं पर बहुत ज़्यादा लापरवाई करते हैं किसी को फिस देने से आप पता नहीं क्यों कत्राते हैं ठीक है ना तो सबके लिए बात नहीं है क्योंकि हमारी पेड मेंबर्शिक में लोग जुड़े वे और बड़िया प्रॉफिट्स करें पर नॉर्मली जो मैं उन लो लोसस दे सकते हैं बड़े बड़े लोसस दे सकते हैं तो वह सई तरीका नहीं है दोस्तों अगर सिर्फ व्यू के ऊपर आप होल्डिंग्स बनाएं अपने आप एक सई तरीके से सर्विस लीजिए जो भी आपको पसंद दो उसकी लिजिए जिसको भी आप फॉलो करते हैं उसकी सर्विस लीजिए, सही तरीके से काम करिये, मार्केट में पैसा बनता है, जरूर बनता है, और अच्छा पैसा बनता है, दोस्तों, तो उमिद करते हैं कि आपको हमारे द्वारा बताईवी जानकारी अच्छी लगी होंगी, और वैसे आप लोगों का वर्पूर प्यार ह हमेशा धन्यवाद करते हैं दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद